Jammu-Kashmir के Doda जिले के कास्टीगढ़ इलाके के जाडान में आतंकियों और सुरक्षा बलों के बीच बीती रात मुठभेड़ हुई थी। इस मुठभेड़ के चश्मदीद हमारे साथ हैं, जिन्होंने सब कुछ अपनी आंखों से देखा है। आइए उनसे बातचीत करते हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम रेनू शर्मा है।
क्या हुआ था रात को, विस्तार से बताएं।
रात को भैया हम मतलब पहले तो आर्मी आई नौ बजे, साढ़े नौ बजे जैसे, और उसके बाद उन्होंने बोला कि मतलब सारे लाइटें शाइटें बंद करके सो जाओ आप। तो हम फिर सो गए। तो कोई कम से कम कोई दो बजे जैसे रात को फायर होना शुरू हो गए, तो हम बहुत डर गए उसके बाद।
तो आपको पता था कि आर्मी वहां रुकी हुई है?
हाँ भैया, मतलब हमें पता था, हमने उनको खाना भी दिया था पहुंचा के ऊपर।
तो काफ़ी ज़्यादा फायरिंग हुई?
हाँ, काफ़ी ज़्यादा, दो बजे से लेके सुबह पाँच बजे के करीब तक हुई।
तो फिर इस दौरान क्या आपको फ़ोन आया आर्मी की तरफ से?
हाँ जी भैया, बहुत फ़ोन आए, बहुत ज़्यादा फ़ोन आए। और उन्होंने बोला बाहर भी नहीं निकलना है, कि अंदर ही बैठे रहो आप।
तो ये पूछा गया आपसे कि क्या कोई अस्पताल, कोई डॉक्टर है यहाँ पे?
हाँ जी।
क्या पूछा था?
पूछा था कि कोई मेडिकल का है तो मतलब हेल्प करो हमें। तो उन मतलब दो आर्मी वालों को मतलब जख्मी हुए थे, उनको मतलब फायर बजा था।
तो आप तो बेहद ज़्यादा डर गए होंगे उस समय जब ये फायरिंग हो रही।
हाँ हाँ भैया, बहुत ज़्यादा, मतलब हम डर गए थे बहुत ज़्यादा।
तो फिर आपने घर से उस समय क्या किया आपने जब ये फायरिंग हो रही तब आप कहाँ पे थी, फिर क्या किया जब फायरिंग हो रही थी?
फायरिंग जब हो रही थी तो हम मतलब हम सारे मतलब पहले तो हम अलग अलग सोए थे अपने अपने रूम में, फिर हम सारे पूरी फैमिली एक जगह पे इकट्ठे हो गए। पूरी रात हमें भाई नींद वगैरह कुछ भी नहीं, हम बहुत डर गए थे।
तो हर तरफ से आतंकियों की ओर से फायरिंग की जा रही थी?
हाँ जी।
तो क्या लग रहा है आतंकी कितने थे, ज़्यादा आतंकी थे?
भैया लग तो रहे थे मतलब दो तीन एक थे भाई।
तो हमारे जवानों ने भी मुंह तोड़ जवाब दिया?
हाँ जी, बिल्कुल।
लेकिन कितना दुखी मन हो रहा है कि दो जवान जख्मी हुए हैं, आपने उनको खाना दिया, उन जवानों को आपने देखा, उनसे मिले आप, कितना मन दुखी है?
बहुत ज़्यादा भैया, बहुत दुख लगा।
वो हमारे लिए रक्षा कर रहे हैं, जंगलों को सर्च करें ताकि आतंकी मिले, लेकिन इस तरह से जब आतंकी हमला करते हैं, आपको लगता है कोई ना कोई ऐसा लोकल होगा जिसने बताया होगा कि आर्मी यहाँ पर है?
भैया ये हम कह नहीं सकते कि कोई हो, वो नहीं कह सकते हम।
लेकिन दुखी है।
दुखी बहुत ज़्यादा है। हमने मतलब अपने हाथों से उनको रोटी पहुंचा के दी और वो फिर सुबह सु, रात को सुनने में आया कि वो ज़ख्मी हो गए। एक तो ज़्यादा ही मतलब वो ज़ख्मी हुआ है।
तो जब वो आए थे तो आप उसी समय खाना देने गए थे उनको?
हाँ, जब वो साढ़े नौ बजे से आए थे तब भी हम गए थे उनको कोई दस बजे से रोटी पहुंचाने, रोटी चाय दी हमने, खाना वगैरह दिया उनको।
इस स्कूल में पहले भी कभी आतंकी हमला हुआ था?
हाँ जी भैया, हुआ था पहले भी।
कब?
वो मुझे नहीं पता, आप इनसे पूछिए।
साहब आप बताएं कि क्योंकि उन जवानों को जैसे कि मैडम बता रही हैं कि खाना आपने दिया, उन पर हमला होता है, वो भी जवाब जो है आतंकियों को मुंह तोड़ जवाब देते हैं, क्या आपने देखा, क्या बताना चाहेंगे?
देखा तो कुछ नहीं, रात थी बहुत ज़्यादा, सिर्फ फायरिंग सुनी है हमने बहुत। फायरिंग मतलब दोनों तरफ से बहुत ज़्यादा हो रही थी। जी।
तो जवान कितने ज़्यादा थे जवान यहाँ पर कि कम ही थे?
जवान तो थे, पंद्रह एक जवान थे, पंद्रह एक जवान थे।
तो कितने बजे गए थे आप खाना देने?
हम तो साढ़े नौ बजे गए थे।
साढ़े नौ बजे। तो फायरिंग कितने बजे स्टार्ट होगी?
जी जी। फायरिंग कोई दो बजे स्टार्ट हुई थी।
तो कब तक चलती रही?
ये चार पाँच बजे तक स्टार्ट चल रही थी।
पहले हमला हुआ था यहाँ पे?
पहले हाँ दो हज़ार चार पाँच में हमला हुआ यहाँ पे, तब इलेक्शन थे यहाँ पे एमपी के, उस टाइम हमला हुआ था यहाँ पे।
तो तब भी जख्मी हुआ था कोई?
नहीं, तब ज़ख्मी नहीं हुए थे कोई भी।
अब कितना डर लग रहा है कि पहले यहाँ पर मिलिटेंसी होती थी, लेकिन अब पूरी तरह से मिलिटेंसी फ्री इलाका था। दोबारा आतंकी यहाँ पर आ चुके हैं, अलग अलग जगहों में आतंकी हमले हो रहे हैं, कितना डरे हुए हैं?
डर तो बहुत है सर, डर तो बहुत है। हमारे यहाँ एक एक घर है, एक यहाँ होगा, एक दूसरी जगह होगा, एक तीसरी जगह घर होगा, अकेले अकेले घर है यहाँ पे। डर तो बहुत है।
फायरिंग हो रही थी, देखा आपने बाहर जाके?
नहीं, बाहर तो नहीं निकले, बाहर नहीं निकले।
आवाज़ सुनी, काफ़ी ज़्यादा फायरिंग हुई।
आवाज़ सुनी, हाँ। हाँ, काफ़ी ज़्यादा फायरिंग हुई है।
क्या लग रहा था कि आतंकी एक ही जगह से फायरिंग कर रहे थे कि अलग अलग जगह से?
अलग अलग जगह से कर रहे थे।
तो ज़्यादा आतंकी थे।
हाँ जी, हाँ जी, दो तीन आतंकवादी थे।
अच्छा, तो उसके बाद हमले के बाद आपको फिर फ़ोन कब आया?
जी। हमले के बाद फ़ोन हमें कोई चार बजे जैसे साढ़े चार बजे आया था, जब दूसरी पार्टी आई थी इनकी यहाँ पे, तो उनको लेने जाना था, उनको रास्ता नहीं पता था, तो उस टाइम फ़ोन आया था हमें। तो फिर हम उनको लेके आए, फिर यहाँ से मतलब उन्होंने सर्च वगैरह किया, पूरे इलाके को सर्च किया उन्होंने, अभी भी लगे हैं सर्च करने। जी।
तो आपको लग रहा है कि क्योंकि अगर यहाँ पर जवान आते हैं, वो लगातार सर्च कर रहे थे, फिर उन्होंने आगे जाना था, लगता है कि कोई ओजीडब्ल्यू होगा, कोई लोकल होगा जो मदद कर रहा है?
हाँ, लोकल तो है सर, लोकल के बगैर तो इतना हो नहीं सकता है ये। लोकल सपोर्ट तो है उनको यहाँ की, लोकल के बगैर उनको क्या पता है यहाँ रुके हैं, ये स्कूल है, ये जगह है, लोकल सपोर्ट है उनको।
आपकी बातचीत हुई होगी उन घायल जवानों से भी, आपकी बातचीत हुई होगी, क्या बातचीत हुई थी उनसे जब आए तो खाना उन्होंने मांगा आपसे, क्या बातचीत हुई थी ये बताएं।
शाम को बस उनने चाय पी थी सिर्फ, चाय पी के उन्होंने बोला आप सो जाओ बस जाके, तो लाइटें वगैरह बंद कर दी उन्होंने, तो हम सोने आ गए थे। फिर फिर बस सुबह ही देखा हमने, रात को ही देखा फायरिंग हो रही है।
फिर डर गया आप?
हाँ, डर गए।
अभी भी डर लग रहा है?
हाँ।
डर तो अभी भी है।
अभी भी डर लग रहा है।
तो बड़ी ज़्यादा फायरिंग हुई है?
हाँ, बहुत ज़्यादा। दो बजे से शुरू हुई है।
तो पहले तो आपको समझ ही नहीं आया होगा कि क्या हुआ है?
नहीं।
तो उसके बाद फायरिंग के बाद आपको फिर फ़ोन आया किसी का?
हाँ, जीजू को आया था।
अच्छा, आया था।
हाँ।
कि क्या कहा कि बाहर नहीं निकलना?
हाँ, बाहर नहीं निकलना, लाइटें बंद करके अंदर रहना। तो हम अंदर थे फिर।
आप ही मिली उन जवानों से जो यहाँ मौजूद थे उस समय?
आ, नहीं।
अच्छा, आप नहीं मिले।
नहीं, मैं नहीं मिली।
फायरिंग ज़्यादा हुई?
हाँ।
ये देखिए, ये वो चश्मदीद हैं उस हमले के। आप इनके चेहरे देखिए, इनकी आंखें देखिए। एक डर है, एक खौफ है, मन दुखी है, क्योंकि उन जवानों से मिले थे जो यहाँ मौजूद थे, उन्हें चाय पिलाई, उन्हें खाना देने गए थे, लेकिन हमला होता है, आतंकियों की कोई मदद करता है, कोई उन्हें ये बताता है कि स्कूल में आतंकी रुके हुए हैं, आतंकी फायरिंग करते हैं, आतंकी ग्रेनेड दागते हैं, लेकिन हमारे जवान बेहद ज़्यादा अलर्ट थे, आतंकियों की फायरिंग का मुंह तोड़ जवाब देते हैं, लेकिन आतंकी रात का फ़ायदा उठाते हैं, घने कोहरे का फ़ायदा उठाते हैं, बारिश का फ़ायदा उठाते हैं और घने जंगलों में चले जाते हैं। लेकिन अब हमारे जवान आतंकियों की तलाश में जगह-जगह पे कॉर्डन सर्च ऑपरेशन चला रहे हैं ताकि जितने भी आतंकी आसपास के जंगलों में मौजूद हैं उन आतंकियों को ढेर किया जाए। कैमरामैन जितेंद्र के साथ पंकज शर्मा, news 24, Doda, कास्टीगढ़।